तॉल पाजा, बंबाई, डेली, एक्स्साईवे की सुरट की एंट्रे के लिए यहाँ पे बालडोली पलसाना रोड पे यह तॉल पाजा बनता है एना के पास थांक्यू बंबाई सूरत डेली एक्सेस आईवे फॉर प्लस फॉलेट की मैं जहां पे खड़ा हूँ वहां पे नया टॉलना का बना है ये टॉलना के से सूरत की डक्सिन की एंट्री यानि की पलसाना के पास पलसाना बालदोली रोड के उपर से ये साउठ में जाने के लिए सूरत से सा आउट में जाने के लिए बंबाई या तो फिर नया बनने वाला सूरत से चन्ने एक्सेस आईवे की यहां से एंट्री एक्सिट होगी मुंबाई सूरत डेली एक्सेस आईवे मैं अभी सूरत की डक्सिन की एंट्री के पास हूँ पलसाना से बालदोली जाने वाले रूट क पास यहां पर में हम जहां पर भी देख रहा है वो दिशा गलूडा यानि की पलसाना की और जाने वाली सुरट की एंट्री है और यह जो में दिख रहा है वहां पर बड़ा सा टॉलना का बन रहा है इसका बेजिक स्रक्चरम देख सकते हैं सामने की साइड यानि की हम जहां पर देख रहा है वो फस्सिम दिशा है और वहां से फिर सुरट की एंट्री होगी पलसाना से बालडोली के बीच में एंट्री होगी तो यहां पर सुरट की डक्सिद की एंट्री एक्जिट होगी जो सुरट से बंबई या नया बनने वाले च पूरत से चनना यह एक्सर साइवे जो बनेगा उसकी यहां से हम लोग एंट्री कर सकेंगे एंट्री एक्जिट कर सकेंगे अब भी देखो हम यह देख रहा है यह पूरा पूरा एक्सर साइवे है यह एक्सर साइवे के उपर आगे जाके बालडोली पलसाना रोड के पास यह पूरा एक्सर साइवे पसार होता है और यहां से हम लोग आगे जाएंगे तो एक्सर साइवे की उपर एंट्री होगी अभी हम लोग एक्सर साइवे के उपर नहीं है उस पर्वाँ सबस्क्राइब सिपस एक्सेसर समय शाहतêsागैं यहां जा सकेंगे बावोडा करूंड होगा में sind घृमामिन क्रोश होगा तो हम लोग imagine कर सकते हैं कि ये रोड की खुट की चोड़ाई कितनी है और ये रास्ता से आगे जाके फिर अगर किसी को अमदाबाद जाना हो यानि डेली के जाना हो या तो फिर किसी को बंबई के जाना हो तो वो यहां से जा सकेंगे या फिर यहां से आ सकेंगे